तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल explain4u में। दोस्तों, हमने पिछले कई सारे वीडियोस में भिन्नों के जोड़ के बारे में, भिन्नों के घटाव, गुणा भाग के बारे में सीखा है, लेकिन आज हम एक ऐसा सवाल सीखने जा रहे हैं जिसमें एक ही सवाल के अंदर आपको चार से पाँच ऑपरेशंस करने हैं, यानी कि भिन्नों को जोड़ना भी है, घटाना भी है, गुणा भी करना है, भाग भी करना है। तो इस सवाल को देखिए, यहाँ पर आपको दिया है दो बटे तीन प्लस सात बटे चार, फिर आपको भाग देना है नौ बटे दो माइनस सात बटे पाँच और गुणा में दिया है तीन बटे चार, यानी कि आपको यहाँ पर चार ऑपरेशंस एक साथ सॉल्व करने हैं। तो यहाँ पर बच्चे मिस्टेक कर जाते हैं। क्यों मिस्टेक कर जाते हैं? क्योंकि उन्हें यह पता नहीं होता कि पहले हम जोड़ें, घटाएं, गुणा करें या भाग करें। ठीक है, यानी कि देखिए क्या कन्फ्यूज़न बनता है कि पहले तो इन दोनों को जोड़ें फिर भाग दें, या फिर पहले इनको भाग दें फिर इनको जोड़े घटाएं, या इन दोनों का गुणा करें और फिर सॉल्व करें। मतलब काफ़ी सारे कन्फ्यूज़न बनते हैं, लेकिन इन कन्फ्यूज़नों का एक ही सॉल्यूशन है, वो है bodmas, bodmas rule. अगर bodmas rule आपने समझ लिया तो ऐसी प्रॉब्लम्स आप चुटकियों में हल कर सकते हैं। तो चलिए मैं बताता हूँ आपको bodmas rule के बारे में। तो यहाँ पर हमने लिख लिया है B O D M A S, यानी कि बोडमास। तो bodmas rule का मतलब क्या होता है? इस bodmas rule में आप देखिए पहले जो स्पेलिंग आ रही है वो है बी। बी का मतलब होता है ब्रैकेट। बी का मतलब क्या होता है दोस्तों? ब्रैकेट। यानी कि अगर आपको ऐसा कोष्टक दिया जाए सॉल्व करने के लिए सवाल में, तो सबसे पहली प्रायोरिटी पे आपको किसे सॉल्व करना चाहिए? ब्रैकेट को सॉल्व करना चाहिए। ठीक है, मैं आपको हिंदी में भी बताऊंगा कि bodmas rule को हिंदी में क्या कहते हैं। पहले हम इनके चिन्हों के बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। बी का मतलब होता है ब्रैकेट, ओ का मतलब होता है ऑफ, ब्रैकेट ऑफ, ऑफ का मतलब होता है आपका इनटू, यानी कि मल्टीप्लाई, यानी ब्रैकेट के बाहर अगर मल्टीप्लाई है तो उसे फिर सॉल्व किया जाता है। ब्रैकेट को सॉल्व करने के लिए ब्रैकेट के बाहर मल्टीप्लाई को सॉल्व किया जाता है। एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए आपने ये सॉल्व किया होगा टू ब्रैकेट में एक्स प्लस टू। तो यहाँ पर आप क्या करते हो, यहाँ पर आप अगर bodmas rule लगाते हो तो bodmas rule यह कहता है कि आपको पहले इन दोनों को जोड़ना नहीं है, वैसे भी एक्स और दो आपस में जुड़ने वाला नहीं है। तो फिर क्या करोगे आप, ब्रैकेट को सॉल्व करोगे, ब्रैकेट को हटाओगे। तो bodmas rule यही कहता है कि सबसे पहली प्रायोरिटी पे कैसे सॉल्व किया जाए, ब्रैकेट को। ब्रैकेट के बाद आता है ऑफ, यानी कि मल्टीप्लाई। ऑफ का मतलब होता है गुणा। तो यहाँ पर देखिए अगर ब्रैकेट के बाहर कोई भी नंबर लिखा है उसका अंदर गुणा किया जाता है, मतलब ये दो जो बाहर लिखा है इसका अंदर गुणा, तो दो का एक्स में यानी कि दो एक्स, फिर दो का दो में यानी दो दूनी चार, तो ऐसे सॉल्व किया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ब्रैकेट ऑफ का मतलब समझ में आया होगा, यानी ब्रैकेट का मतलब होता है कोष्टक, ठीक है, ऑफ का मतलब होता है गुणा, यानी कोष्टक का गुणा, ठीक है, इसको बोलते हैं का, कोष्टक का गुणा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं अपन। तो ये दो चीज़ें हम सीख गए हैं कि ब्रैकेट ऑफ, उसके बाद लिखा है डी, डी का मतलब होता है डिवीज़न, यानी कि भाग करना, ठीक है। उसके बाद आपको सेकंड थर्ड प्रायोरिटी पे भाग देना है, यानी ये दोनों स्टेप होने के बाद आपको जो चीज़ को सॉल्व करना है वो है आपका डिवीज़न, भाग करना है आपको, ठीक है, इसको कहा जाता है भैया डिवीज़न। इसके बाद आपको भाग करना है, तो मैं भाग को ऐसे लिख देता हूँ भाग, ठीक है।
क्या इसको लिख देते हैं भाग। इसके बाद अगला नंबर आता है एम का। आप लोग सोच रहे होंगे सर सवाल का सॉल्यूशन कब करेंगे, तो सबसे पहले हम bodmas rule को सीख जाते हैं, फिर यही bodmas rule हम इस सवाल पर अप्लाई करने वाले हैं, तो आप समझ भी जाएंगे कि bodmas rule को कैसे यूज़ किया जाता है। तो चलिए अगले नंबर की ओर बढ़ते हैं, जो कि एम दिया है स्पेलिंग में। एम, एम का मतलब होता है मल्टीप्लाई यानी कि इनटू, तो आपको गुणा करना है। अगली प्रायोरिटी गुणा की है। और अब जो लास्ट में बचते हैं ए और एस, जैसे कि हमने B O D M A S लिखा है, तो बी का मतलब ब्रैकेट, ओ का मतलब होता है ऑफ, ऑफ यानी कि मल्टीप्लाई, डी का मतलब डिवीज़न, एम का मतलब मल्टीप्लाई, ए का मतलब भैया एडिशन यानी कि जोड़ना, ए का मतलब होता है एडिशन प्लस यानी कि जोड़ना या बोल सकते हैं जोड़, ठीक है। और एस का मतलब तो बच्चे बच्चे को पता है, एस का मतलब होता है सब्सट्रैक्शन यानी कि घटाओ, तो यहाँ पर हम लास्ट में आ जाते हैं माइनस पर यानी कि घटाओ पे, ठीक है। तो यहाँ से हम सीख गए कि अगर किसी सवाल में ब्रैकेट दिया हो तो सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व किया जाता है। ब्रैकेट सॉल्व करने के बाद क्या किया जाता है, मल्टीप्लाई किया जाता है। किसका मल्टीप्लाई किया जाता है, अगर ब्रैकेट के बाहर कोई नंबर है उसका मल्टीप्लाई ब्रैकेट के अंदर किया जाता है। तो bracket of division, multiplication, addition and subtraction. क्या होता है bodmas rule? Bracket of division, multiplication, addition and subtraction. अब हिंदी मीडियम वाले सोच रहे होंगे कि हिंदी में इस रूल का क्या मतलब है, तो हिंदी में इसे कहते हैं को का भागु योग। क्या कहते हैं इसे? कहते हैं को का भागु योग। क्या कहते हैं? को का मतलब कोष्टक, ठीक है, का का मतलब गुणा, भागु यानी कि भाग और गुणा, और योग यानी कि प्लस, और लास्ट में आ जाता है आपका घटाव, क्योंकि को का भागु योग और आखिरी में क्या आता है, घटाव आता है, इसलिए हमने यहाँ पर लास्ट में घटाव लिखा है। इसे कहते हैं हिंदी में को का भागु योग घटाव। तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं इस सवाल को इसी मेथड से, बोडमास के रूल से। दोस्तों अब हम करने वाले हैं सवाल को सॉल्व, और यहाँ पर साइड में हमने लिख लिया है bodmas rule को, क्योंकि हम ऐसे सवालों के लिए bodmas rule को फॉलो करते हैं तभी हमारा जो है आंसर सही आता है। तो bodmas rule की पहली स्टेप है कि ब्रैकेट, यानी ब्रैकेट को सॉल्व किया जाए, पर हमारे सवाल में हमें कहीं पर ब्रैकेट नज़र नहीं आ रहा, मतलब ये वाली स्टेप हम स्किप कर सकते हैं क्योंकि ब्रैकेट है ही नहीं, तो ब्रैकेट सॉल्व कहाँ से करेंगे। तो ये वाली स्टेप तो स्किप हो गई। सेकंड स्टेप है बोडमास की कि ब्रैकेट के बाहर कोई नंबर लिखा है तो उसका मल्टीप्लाई अंदर होता है। अब ब्रैकेट ही नहीं है तो मल्टीप्लाई किसका करोगे, किस नंबर का करोगे ब्रैकेट में, तो ये वाली स्टेप भी स्किप हो गई। अब जो अगली स्टेप है वो है डिवीज़न, और हमें हमारे सवाल में डिवीज़न नज़र आ रहा है, तो सबसे पहले हमें किसे सॉल्व करना है, डिवीज़न को सॉल्व करना है। तो चलिए डिवीज़न सॉल्व करते हैं। दो बटा तीन वैसा का वैसा ही, प्लस का सात बटे चार वैसा का वैसा ही। अब आपको डिवीज़न को पहले सॉल्व करना है क्योंकि बोडमास में डिवीज़न को ही सॉल्व करने को पहले कहा गया है, तो डिवीज़न को सॉल्व करते हैं। अब आपको मैंने कई सारे वीडियोस में सिखा रखा है कि डिवीज़न के चिन्ह को कन्वर्ट कर देते हैं, डिवीज़न के साइन को कन्वर्ट कर देते हैं मल्टीप्लाई में, मतलब ये भाग का चिन्ह है, गुणा में ये बदल जाता है। अब इस भाग के चिन्ह को आपने गुणा में बदल दिया तो जो आगे नंबर लिखा होता है, मतलब ये नौ बटे दो है, ये उल्टा हो जाएगा, ये हो जाएगा दो बटे नौ। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि आपने डिवीज़न के साइन को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट किया तो आगे जो फ्रैक्शन लिखा है वो रेसिप्रोकल मतलब कि वो उल्टा हो जाता है। नौ बटे दो था तो वो हो गया दो बटे नौ, यानी उसका उल्टा यानी रेसिप्रोकल हो गया। बाकी के फ्रैक्शन आपको वैसे के वैसे ही लिख देने हैं। माइनस का सात बटे पाँच, माइनस का सात बटे पाँच गुणा में तीन बटे चार गुणा में तीन बटे चार। तो हमारा जो bodmas में डिवीज़न वाला स्टेप है वो भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है, तो इसे भी हम हटा देंगे। अब आता है भैया चिन्ह Multiplication का, यानी कि आपको गुणा करना है। तो आपको जहां पर भी गुणा दिखे आपको सबसे पहले गुणा को सॉल्व करना है। तो देखते हैं कहाँ कहाँ गुणा है। एक तो सर यहाँ पर इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है, मतलब इन दोनों का गुणा है, और इन दोनों का मल्टीप्लाई यानी कि इन दोनों का गुणा है। तो आपको बस इनको ही सॉल्व करना है, बाकी नंबर वैसे के वैसे एज इट इज़ रहेंगे। ठीक है, दो बटे तीन वैसा का वैसा ही। अब आपको क्या करना है, सात का दो में आमने सामने गुणा प्लस लगा देते हैं हम। अब आप देखिए, अब आपको इनका गुणा करना है तो गुणा का रूल आपको मैं कई बार बता चुका हूँ, आप यहाँ पर वीडियो में देख भी सकते हैं, और फिर भी मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि गुणा होता है भैया आमने सामने, ऊपर वाले नंबर का ऊपर वाले नंबर से गुणा, नीचे वाले नंबर का नीचे वाले नंबर से गुणा। ठीक है, और इस सिचुएशन में अगर कोई नंबर ऐसे हैं जो ऊपर नीचे, जो कि ऊपर नीचे या क्रॉस में एक दूसरे से डिवाइड हो रहे हैं, भाग उनका जा रहा है, तो आपको वो भाग भी दे देना है। तो देखते हैं कौन कौन आपस में डिवाइड हो सकते हैं। नौ के पहाड़े में दो नहीं आता तो ये तो नहीं कर सकते, चार के पहाड़े में सात भी नहीं आता तो ये भी नहीं कर सकते। अब हम क्रॉस में चेक करते हैं, दो के पहाड़े में चार आता है तो हम इसे काट देते हैं, दो एक कम दो और दो दूनी चार, यानी दो बटे चार को हमने काटा तो एक बटा दो आ गया। अब आपको क्या करना है कि आमने सामने नंबरों का गुणा कर देना है। सात का एक में गुणा किया तो सात एक कम सात, ठीक है, सात एक कम सात हो गया, और दो का नौ में गुणा किया तो दो नम हो गया आपका, डिवाइड में कितना अट्ठारह, माइनस लगा दिया जो कि आगे था। अब आपको इनका भी मल्टीप्लाई करना है, तो मल्टीप्लाई का क्या रूल होता है, आमने सामने मल्टीप्लाई, ऊपर वाले नंबर का ऊपर वाले से, नीचे वाले नंबर का नीचे वाले से। अब यहाँ पर क्या है कि ऊपर नीचे और क्रॉस में कोई भी कैंसिल आउट नहीं हो रहा, तो हमें आमने सामने मल्टीप्लाई करना ही पड़ेगा। तो तीन का सात में किया तो तीन सत्ता इक्कीस बटे में चार पंजे हो गया आपका बीस। तो यहाँ पर आपने मल्टीप्लाई वाली मेथड को भी सॉल्व कर लिया, तो ये bodmas में अब मल्टीप्लाई वाला स्टेप भी हमारा कंप्लीट हो गया, तो इसे हम हटा देते हैं। अब बचा है भैया bodmas में प्लस और माइनस करना, तो आपको यहाँ नज़र आ ही रहा होगा दो ही स्टेप बची है प्लस और माइनस करने की। तो आपको अब इन्हें सॉल्व करना है और तीन फ्रैक्शन दिए हैं आपको, पहला फ्रैक्शन, दूसरा फ्रैक्शन और तीसरा फ्रैक्शन, इनका आपको जोड़ घटाव करना है। फ्रैक्शंस का जोड़ घटाव यानी भिन्नों का जोड़ और घटाव करने के लिए आपको एलसीएम आना चाहिए। क्या आना चाहिए? एलसीएम। तो आपको इन्हें जोड़ने और घटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, नीचे जो भी नंबर लिखे हैं तीन, अट्ठारह और बीस, इन नीचे वाले नंबरों का आपको लघुत्तम समापवर्तक एलसीएम लेना पड़ेगा। तो हम साइड में लेते हैं अब इनका एलसीएम।
अब हमें तीन, अट्ठारह और बीस का एलसीएम लेना है, तो हमने साइड में ले लिया है इन तीनों नंबरों को और अब हम करने वाले हैं इनका एलसीएम। तो आपको अब छोटे से छोटा टेबल लेना है जिसमें ये तीनों या इनमें से दो नंबर आ जाते हों। तो हम दो का पहाड़ा शुरू करते हैं क्योंकि छोटे से छोटा पहाड़ा दो का होता है। तो दो के पहाड़े में तीन नहीं आता तो वो वैसा का वैसा ही। दो के पहाड़े में अट्ठारह आता है नौ बार में क्योंकि दो नम अट्ठारह। दो के पहाड़े में बीस आता है कितनी बार में, दस बार में। अब फिर से आप क्या लीजिए, दो का टेबल वापस से ले लीजिए। तो दो के पहाड़े में तीन नहीं आता तो वैसा का वैसा ही, दो के पहाड़े में नौ भी नहीं आता तो वो नौ भी वैसा ही, दो के पहाड़े में दस आ जाता है कितनी बार में, पाँच बार में। अब देखिए, अब आपको नज़र आ रहा होगा तीन और नौ, तीन का पहाड़ा आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो तीन का पहाड़ा लेंगे तो तीन के पहाड़े में तीन आता है एक बार में, तीन के पहाड़े में नौ आता है तीन बार में, तीन के पहाड़े में पाँच नहीं आता तो वैसा का वैसा ही पाँच हम उतार देंगे। अब आपको ये बात अच्छे से पता है कि जब एक आ जाता है तो वो एक जो है एलसीएम में एज इट इज़ नीचे चलता ही जाता है। तो अब आपको इस एक की टेंशन नहीं लेनी है, बाकी आपको थ्री और फाइव का टेबल लेना है। तो तीन का पहाड़ा लिया तो ये एक तो आपको पता है ऐसा का ऐसा ही नीचे चलते जाएगा। तीन के पहाड़े में तीन आता है एक बार में, तीन के पहाड़े में पाँच नहीं आता तो वैसा का वैसा ही हमने पाँच लिख दिया, ठीक है। अब आपको केवल पाँच का पहाड़ा लेना है, तो पाँच का पहाड़ा लिया तो ये जो है एक और एक जो आपको नज़र आ रहे हैं ये तो अब एज इट इज़ चलते ही जाएंगे। पाँच के पहाड़े में पाँच आ गया एक बार में, तो सारे ही नंबर जो है वन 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 आ गए, मतलब अपना एलसीएम यहाँ पर ख़त्म हो गया। अब ये जो टेबल्स आपने यहाँ पर लिए थे इनका आप मल्टीप्लाई कर दो, वही आपका क्या होगा, एलसीएम होगा। तो दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह तिया होता है छत्तीस और छत्तीस पंजे होता है भैया एक सौ अस्सी। तो एक सौ अस्सी आपका एलसीएम आ गया है। आप इनका मल्टीप्लाई कीजिएगा एक सौ अस्सी आ जाएगा। तो इन तीनों नंबर्स का आपने एलसीएम लिया तो क्या आया एलसीएम, एलसीएम आया भैया एक सौ अस्सी। अब आपको क्या करना है, डिनोमिनेटर का डिवाइड देना है इस एलसीएम से, मतलब तीन के पहाड़े में एक सौ अस्सी कितनी बार में आता है, तो तीन के पहाड़े में एक सौ अस्सी कितनी बार में आता है वो पता लगाने के लिए हमें भाग देना पड़ेगा। तीन एक कम तीन, तीन छंग अट्ठारह, जीरो की जीरो, तो साठ आया भाग देने पे। तीन के पहाड़े में एक सौ अस्सी आता है कितने बार में, साठ बार में। साठ का ऊपर दो में मल्टीप्लाई कर दो। क्या कहा मैंने, तीन के पहाड़े में एक सौ अस्सी आता है साठ बार में, साठ का ऊपर दो में गुणा, तो साठ दूनी होता है एक सौ बीस, प्लस है तो प्लस लगा देंगे, अगर यहाँ माइनस होता तो माइनस लगा देते। अट्ठारह के पहाड़े में एक सौ अस्सी कितनी बार में आता है, अठारह धाम यानी कि दस बार में आता है, तो अट्ठारह के पहाड़े में दस बार में एक सौ अस्सी आता है, उस दस का ऊपर सात में गुणा, दस सती होता है सत्तर, माइनस है तो माइनस लगा दिया। बीस के पहाड़े में एक सौ अस्सी आता है कितनी बार में, नौ बार में, नौ का आप इक्कीस में गुणा कर दो। चलिए नौ का हम इक्कीस में गुणा करते हैं तो क्या आ जाएगा, नौ एक कम हो जाता है नौ, नौ दूनी अट्ठारह, मतलब कि एक सौ उननब्बे, वन एटी नाइन आ जाएगा। कैसे आया वन एटी नाइन, बीस के पहाड़े में एक सौ अस्सी आता है नौ बार में, उस नौ का हमें ऊपर इक्कीस में गुणा करना पड़ा तो नौ और इक्कीस का गुणा आ गया एक सौ उननब्बे। अब आपको क्या करना है, इन दोनों को जोड़ लेना है क्योंकि यहाँ प्लस लगा है। एक सौ बीस और सत्तर हो गए आपके एक सौ नब्बे, माइनस में एक सौ नब्बे तो लिखा ही है तो वैसा ही हम लिख देते हैं एक सौ उननब्बे, और बटे में क्या है एक सौ अस्सी, तो हम उसको भी लिख देते हैं। अब एक सौ नब्बे में से एक सौ उननब्बे गया तो बच्चे बच्चे को पता है कि एक बचेगा।
190 में से 190 गया तो बचा एक। कितना बचा दोस्तों? एक। और बटे में क्या है? 180 है ही। तो इसका आंसर क्या आ गया? एक बटे एक सौ अस्सी। तो दोस्तों हमने एक ऐसा सवाल आज सीखा जिसमें भिन्न का जोड़ घटाव गुणा भाग एक साथ होता है, मतलब चारों कंडीशनें एक साथ आ जाती है। तो आपको bodmas rule का यूज़ करना है और उसे फॉलो करके आपको ऐसी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और प्यार भरा ज़रूर से कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और आगे भी आपको मैथमेटिक्स के ऐसे बेसिक वीडियो चाहिए या फिर नहीं चाहिए। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.